Hello everyone, welcome to Global Online. This is Ankita Sood and students, आज की ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। सो, जैसा कि आप सभी को पता है कि ugc net exam जून में होने के चांसेस हैं। सो, यूजीसी ने अपने ट्वीट में ये बताया है कि ugc net exam जून में हो सकता है एंड इसके एप्लीकेशन फॉर्म्स अप्रैल में आ जाएंगे। इसका मतलब ये है कि इस साल के एग्ज़ाम के लिए अभी बहुत ही कम टाइम बाकी है हम सभी के पास। सो, अगर स्टूडेंट्स आप लोग ये एग्ज़ाम पहली बार दे रहे हो या फिर अगर आप लोगों ने ये एग्ज़ाम पहले भी दिया है लेकिन अभी तक क्वालिफाई नहीं कर पाए हो तो ये वीडियो आप सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है। सो इस वीडियो को आप लोग एंड तक ज़रूर देखिएगा। इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगी कि किस तरह से आप लोग जेआरएफ को फर्स्ट अटेम्प्ट में ही क्वालिफाई कर सकते हो। तो चलिए स्टूडेंट शुरू करते हैं। सो, आप सभी को पता है कि ugc net exam जो है इसमें पेपर पैटर्न को दो सेक्शंस में डिवाइड किया जाता है। पहला होता है पेपर वन एंड दूसरा होता है पेपर टू। सो पेपर वन जो है आपका जो भी स्टूडेंट है, जो भी ugc net का फॉर्म फिल करते हैं उन सभी के लिए पेपर वन कॉमन पेपर होता है, यानी कि सभी को ये पेपर देना ही होता है। ठीक है, इसमें टोटल हंड्रेड मार्क्स के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। एंड पेपर टू जो है हमारा ये होता है सब्जेक्ट सेंट्रिक, जैसे कि आपका सब्जेक्ट अगर मैनेजमेंट है, कॉमर्स है, संस्कृत है, कंप्यूटर साइंस है, कुछ भी सब्जेक्ट है आप लोगों का तो वो होता है पेपर टू। ठीक है, so paper one and paper two दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट है। सो स्टूडेंट्स अगर आप लोग ये फर्स्ट टाइम एग्जाम दे रहे हो तो मैं आप लोगों को ये भी बताना चाहती हूँ कि पेपर वन जो है अगर आप लोग इसमें अच्छा स्कोर करते हो तो आप लोगों के चांसेस बढ़ जाते हैं कि आप लोगों का जेआरएफ क्वालिफाई हो सके। सो, इसके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है आपके पास एक अच्छा study material होना एंड आपके पास एक अच्छा गाइड होना। सो, हम आपकी इसमें हेल्प करेंगे। सो पेपर वन में हम आपको देते हैं फुल syllabus वीडियो लेक्चर्स। ये वीडियो लेक्चर्स जो हैं इसमें सभी अपडेटेड टॉपिक्स को कवर किया गया है एंड हम हमेशा रियल लाइफ एग्जाम्पल्स के साथ यहाँ पे कॉन्सेप्ट्स को समझाते हैं आप लोगों को। इसके साथ ही हम आपको देते हैं फुल syllabus अपडेटेड नोट्स, जिसमें कि ग्राफ्स, डायग्राम्स एंड इमेजेस की हेल्प से हर एक चीज़ को प्रेजेंट किया गया है एंड ये अपडेटेड नोट्स हैं एंड मोस्ट एक्सपेक्टेड टॉपिक्स भी इसमें हाईलाइट किए गए हैं। इसके साथ हम आपको देते हैं महा मैराथन फुल syllabus का मोस्ट एक्सपेक्टेड एमसीक्यूज एंड मैं आप लोगों को ये बता दूं कि इस एमसीक्यू सीरीज से एग्जाम में डेफिनेटली हर साल क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो कि सॉल्व हैं एंड ये पीडीएफ फॉर्मेट में आप लोगों को मिलेंगे एंड I think आप लोगों को सभी को पता है कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की क्या अहमियत होती है हमारे किसी भी एग्जाम की preparation में। एंड इसके साथ ही हम आपको देते हैं सिक्सटी प्लस मॉक टेस्ट, यानी कि NTA UGC NET paper one के हर एक यूनिट का सेपरेट मॉक टेस्ट हम आपको देते हैं। पेपर वन में टोटल टेन यूनिट्स होती हैं, हर एक यूनिट का सेपरेट मॉक टेस्ट मिलेगा आपको एंड इस complete course की वैलिडिटी रहेगी वन ईयर। एंड स्टूडेंट ज़्यादा जानकारी के लिए आप लोग दिए गए नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हो या फिर हमारा जो ऐप है ग्लोबल ऑनलाइन प्ले स्टोर पर जाकर आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। तो आपको प्ले स्टोर पर जाकर इस तरह से हमारा ऐप दिखेगा ग्लोबल ऑनलाइन। ऐप को डाउनलोड करने के बाद यहाँ पे होम सेक्शन में आप लोगों को इस तरह की स्क्रीन नज़र आएगी। इसमें आप लोगों को डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज मिलेंगे जो भी हम ऑफर करते हैं, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे store section पे जाकर के आप लोगों को इस तरह की स्क्रीन नज़र आएगी। इधर आप लोग अपना course सेलेक्ट कर सकते हो, चाहे फिर वो ugc net paper 1 है या फिर पेपर 2 में कोई भी सब्जेक्ट है, ठीक है। सो यहाँ पे आप लोग इजीली इस course को एक्सेस कर सकते हो। यहाँ पे हमने different different content, MCQs, mock test भी प्रोवाइड कराए हैं। सो स्टूडेंट्स, इसके अलावा मैं आप लोगों को ये भी बताना चाहती हूँ कि ऐप को डाउनलोड करने के बाद कंटेंट सेक्शन पे जा करके आप लोग हर एक यूनिट का separate video lecture series and इसके टेस्ट जो है फ्री में एक्सेस कर सकते हो। टेस्ट जो है ये हमारे इवेल्युएशन टेस्ट है, सो दैट लेक्चर सीरीज के बाद आप लोग अपने आप को इवेल्युएट कर सको कि हमें ये कितना कॉन्सेप्ट समझ आया है, ठीक है। सो यहाँ पे यूनिट वाइज आप लोगों को एक अपडेटेड नोट्स जो है, अपडेटेड कंटेंट ज़रूर मिल जाएगा इजीली हमारे ऐप से। इसके साथ ही स्टूडेंट्स, पेपर 1 का तो मैंने आप लोगों को बता दिया कि टोटल 10 यूनिट्स होती हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड पेपर 2 का वेटेज भी बहुत ही ज़्यादा हायर होता है। इसमें टोटल 100 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, यानी कि इसका वेटेज होता है 200 मार्क्स, ठीक है। सो पेपर 2 में हम आपको देते हैं टोटल 14 सब्जेक्ट्स का study material, that is management, economics, computer science, commerce, history, sociology, psychology, law, English literature, physical education, geography, political science, social work and education. तो यहाँ पे आप लोग इस complete course का study material एक्सेस कर सकते हो। इसमें हम आपको देते हैं full syllabus notes in the form of PDF and most expected MCQs and इस study material की फ़ी है सिर्फ 1000 रुपीज़। एंड इसके अलावा स्टूडेंट्स में जैसे कि यहाँ पे आप लोगों को पेपर 1 का complete study material बताया है including video lectures and everything, उसी तरह से हम पेपर 2 का भी complete study material आपको प्रोवाइड कराते हैं। एंड इसका बेनिफिट ये होता है कि इसके साथ पेपर 1 जो है आपको हम बिल्कुल फ्री प्रोवाइड कराते हैं। ऐसे सिर्फ पेपर 1 के चार्जेस हैं 3000 रुपीज़, लेकिन अगर आप लोग पेपर 2 का सब्सक्रिप्शन लेते हो तो पेपर 1 के 3000 रुपीज़ आपको अलग से पे नहीं करने होंगे। सो ये एक बहुत अच्छा ऑफर अभी चल रहा है। सो ज़्यादा जानकारी के लिए आप लोग दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर हमारे यहाँ पे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। सो स्टूडेंट्स, इसी तरह से आप लोगों को यहाँ पे पेपर 2 में जो भी आप लोगों की स्ट्रीम है, जैसे कि पॉलिटिकल साइंस की बात करते हैं तो यहाँ पे आपने पॉलिटिकल साइंस को सर्च करना है एंड आप लोग ऐप में जा करके ईजिली इस course को एक्सेस कर सकते हो। सो, आज के लिए सिर्फ इतना ही। आई होप ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही होगी। आप लोग जितना अच्छे से इस वीडियो के थ्रू जो है कंटेंट को समझ लोगे, आप लोग उतना ईजीली अपने एग्जाम को क्वालिफाई कर सकते हो। सो, आज के लिए सिर्फ इतना ही। Thank you so much and I wish you all the very best.